हेलो गाइस, कैसे हो आप सब? मैं आशा करती हूँ आप अपने घर में सब खुशहाल होंगे, सब मस्त और स्वस्थ होंगे। तो गाइस, ये देखो मेरे पास में घर पे जो हमारी प्याज की बोरी होती है वो ढेर सारी मेरे पास में पड़ी है। तो मैंने इसको फेंका नहीं, मैंने सोचा इससे कुछ आज नया बनाने वाले हैं, तो मैंने सबको इकट्ठा करके रख लिया है। तो इसको आज हम कुछ काम में लेंगे, जो आपको आइडिया है वो बहुत ही पसंद आएगा। तो सबसे पहले इसकी जो कनारी है वो हम कटिंग करके अलग कर लेंगे दोनों साइड से। जिस साइड से खुला होता है जो बोरी उस साइड से भी, और जो बंद साइड होती है उस साइड, दोनों साइड से हमें जो पट्टी होती है इस तरीके से ये वाली पट्टी है, ये हम अलग निकाल लेंगे। और जितने ही हमारे पास में प्लास्टिक के थैले हैं उसको हम कैसे कटिंग करेंगे, देखो पहले यहाँ से हम कट कर लेते हैं, फिर हमका इसको जो जितना कचरा है जी ये प्लास्टिक की बोरी हमारे पास में प्याज वाली, इन सबको हमें ऐसे कचरा निकालना है। इस तरीके से हम इसके अंदर से ये धागे निकाल लेंगे या फिर इसकी बारीक बारीक कटिंग है वो कर लेंगे। तो इस तरीके से मैंने सबको एक एक धागा निकाल लिया है। कितना अच्छा लग रहा है देखो, अब पता ही नहीं चल रहा है कि ये क्या है और क्या से ये क्या बनेगा। तो उसके बाद में हमें चाहिए पुरानी बनियान और पुरानी शर्ट, तो इससे भी हम कुछ बनाने वाले हैं। तो गाइज वीडियो में एंड तक हमारे साथ जुड़े रहें, वीडियो को बीच में स्किप ना करें, आपको एंड तक अच्छे से बताऊंगी कि क्या से क्या बनकर हमारा तैयार होगा। जैसे हमारी ये प्याज की बोरी है उससे और एक पुरानी शर्ट से और पुरानी बनियान से छोटे बच्चों के लिए बहुत ही प्यारा सा और खूबसूरत सा एक आइटम बनकर तैयार होगा जो आपको बहुत ही पसंद आने वाला है। तो जो हमारी बनियान फटी हुई है उसको हम कटिंग करके अलग कर देंगे और जो नीचे की साइड है उसकी पट्टी भी हम अलग निकाल लेंगे। तो इसके अंदर से हमें चोर्स कपड़ा है वो निकालना है दोस्तों। तो इस तरीके से देखो यहाँ पे हमने यहाँ से इसकी जो कटिंग है वो कर ली है। तो चारों साइड से हम अपने हिसाब से इसकी कटिंग का जो एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा है वो हम निकाल लेंगे। इस तरीके से देखो मैंने इसको चोर्स है वो एक्स्ट्रा है वो कटिंग करके अलग निकाल लिया है। अब हम इससे क्या करेंगे, चारों साइड से हम इसकी सिलाई है वो करेंगे। तो इस तरीके से हम इसकी पहले तीन साइड सिलाई करेंगे और फिर हमें चौथी साइड सिलाई कैसे करनी है वो भी मैं आपको बताऊंगी। तब तक आप वीडियो को पूरा देखते रहिए दोस्तों, और वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों में शेयर ज़रूर करें। क्या पता अपने दोस्तों के पास में भी इस तरीके से पुरानी बनियान या शर्ट या फिर जो प्याज के थैले होते हैं वो पड़े हैं तो उनको बेकार में फेंकने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी, क्योंकि उनके लिए मैं बहुत ही अच्छी ट्रिक लेकर आई हूँ। तो मैंने इसके तीन और सिलाई लगा ली है और चौथी और मैंने इसको खुला रखा है। अब हम इसको सही कर लेंगे हाथ डाल के, इस तरीके से इसको सीधा कर लेते हैं। अब क्या करेंगे, जो मेरे पास में हमने ये जो कचरा बनाया था, हमने जो हमारी प्लास्टिक की ये प्याज की बोरी थी, इसका मैंने ये कचरा निकाल लिया।
और इस कचरे को, ये कचरा ही है क्योंकि ये धागे हैं छोटे छोटे मैंने धागे को अलग अलग कर लिया है और अब हम इसके अंदर डाल लेते हैं इसको। देखो, इस तरीके से अलग कर लेंगे। अगर आप इसको धागे निकालना चाहते हैं तो आप एक एक धागा निकाल के भी काम में इसको इकट्ठा कर सकते हैं। नहीं तो आप इसको बारीक बारीक सीधे थैले को भी बारीक बारीक कट करके इसके अंदर आप फिल कर सकते हैं। जैसे हम फाइबर रुई फिल करते हैं, वैसे हम इसको फिल करेंगे और फिर हम इस साइड से इसको फोल्ड करके हम इसकी सिलाई है वो लगा देंगे। तो यहाँ से हम इसको सिलेंगे और सिलने के बाद में ये हमारा छोटे बच्चे के लिए एक कुशन कवर बनेगा और इसका कवर भी हमें बनाना है। तो ये कुशन तो हमारा रेडी हो गया है। अब हम क्या करेंगे कि ये हमने एक पुरानी शर्ट ली है बच्चे की, जो मेरे कोई काम में नहीं आ रही है। तो यहाँ से हम इसकी कटिंग कर लेंगे, क्योंकि ये कुशन है वो इतना ही साइज़ का है तो मैंने शर्ट है वो इतनी ही छोटी साइज़ की ली है। तो इसकी बाजू है वो अलग निकाल देंगे, बाकी इसकी जो एक्स्ट्रा यहाँ से पट्टी है वो भी थोड़ी सी अलग निकाल देंगे ताकि सिलाई करेंगे तो हमें दिक्कत नहीं होगी। और ये बटन है इसको भी अलग कर देंगे। अब हम इसको उल्टा करेंगे। उल्टा करने के बाद में हमें इसके अंदर सिलाई लगानी है। इसके चारों ओर हम एक सिलाई लगाकर इसको तैयार करेंगे। तो इस तरीके से चलिए हम इसके ऊपर सिलाई लगाना शुरू कर लेते हैं दोस्तों। तो यहाँ से देखो ऐसे हम इसको सिलते जाएँगे। तो दोस्तों आपके पास में भी इस तरीके से अगर पुरानी शर्ट, पुरानी बनियान और ऐसे प्याज के थैले पड़े हैं तो उसको आप बेकार में मत फेंकिएगा, उससे आप अच्छी अच्छी नई नई चीज़ें घर पे तैयार कर सकते हैं। तो इस तरीके से हमने इसके ऊपर सिलाई से इसको कवर कर लेंगे। और अब आप सोच रहे होंगे कि इसमें तकिया कैसे डालेंगे, तो इसकी बटन की साइड है, यहाँ से हम इसको सीधा कर लेंगे खोल के और फिर हम इसके अंदर आपको डाल के दिखाएँगे तकिया जो हमने प्याज की बोरी से बनाया है और बहुत ही मस्त और बहुत ही शानदार बनकर तैयार होगा। तो बाद में हमें लगेगा ही नहीं कि ये हमने प्याज की बोरी से इसको बनाकर रेडी किया है। तो इसके अंदर हम इसको डाल देते हैं और डालने के बाद में हम इसको बटन बंद कर देंगे। और जब भी हमारा ये मेल का होगा तो हम इसको बटन वैसे ही खोल के और कवर को हम धो लेंगे। तो इसको बटन बंद कर लिया है। तो देखो पॉकेट वाला तकिया छोटे बच्चों के लिए बनकर तैयार हो गया है। देखो कितना सुंदर और कितना प्यारा लग रहा है। तो गाइस वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा।